जंगल में ट१्मी नाम की एक चड़िया थी जो किराए की मकान में रहती थी लेकिन वह समय पर अपने किराया नहीं दे पाथी थी वह बहुत गरीब थी तब ही कालू सेट अपने पैसे लेने आ जाता है बोलता है चिडिया मेरे पैसे दे दे नहीं तो मेरा घर खाली कर दी चिडिया रोती है बोलती है मालिक मेरे पास पैसे नहीं है मैं कल तक आपको देने का प्रयास करूंगी ना कहकर कालू सेट वहां से च वो सुचता है इतनी अच्छी फ्री की नोगरानी मिल जाएगी वह चुडिया के पास जाता है और कहता है अगर तुम मेरे घर का काम करो तो मैं तुमें अपने घर में रहने दोगा चुडिया मान जाती है और अपने बेटी के साथ कालू के घर चली जाती है और वहां पर जाक और उनकी सेवा भी कर्ठन लगने की वज़ा से चड़िया की बेटी बीमार हो जाती है उसे बहुत जूर से बुखार हो जाता है और वो ठीक नहीं होती चड़िया के पास पैसे भी नहीं थे कि वो उसका इलाज करा है वो अपनी इस बेवसी पे बहुत दुखी थी उस फिर वो कालू सेट के पास आती है कालू सेट से बोलती है सेट जी मुझे कुछ पैसे दिये दीजी मेरी बेटी की तवियत बहुत खराब है उसे बहुत तेज बुखार है मुझे उसे दवा कराना है पिर कालू उसे गुश्चा होकर बोलता है मोटी चडिया मैं तुझे अपने घर में भी रहने दिया हूँ और खाना भी फ्री का खाती है फिर पैसे भी लेने चली आई तो चडिया फिर से बोलती है मालिक मैं आपके पैसे वापस कर दूंगी लेकिन कालू बोलता है नहीं फिर चडिया बहुत दुखी होती है और वह कालू सेट का घर छोड़ कर चली जाती है बहुत तीज बारिस हो रही थी और वो दोनों मा बेटी ठंड से बहुत तीजी से काप रही थी गुडिया की और तवित कराब होती जा रही है लेकिन उसके पास रहने के लिए घर नहीं था वो एक तूटे चाते में रहती है तभी गुडिया की बेटी उसे बोलती है मा क्यों नहीं हम एक चाई के दुकान खोलें और सबको चाई पिलाएं चुड़िया बोलती है लेकिन बेटा हमारे पास तो दुकान खुलने के लिए भी पैसे नहीं है फिर गुड़िया बोलती है ममा क्यों नहीं हम मैना आंटी से पैसे ले ले और चाय के दुकान लगाएं चुडिया बोलती है ठीक है बिटा मैं मैना अंटी से बात करूँगी चुडिया तुरंट मैना के पास जाती है मैना बहन आप मुझे कुछ पैसे दे दे हम चाहिए कि दुकान लगाएंगे और उसे जो भी फैदा होगा हम आपको पैसे दे देंगे मेना मान जाती है वो बूलती है चुडिया तुम्हारा पती भी बहुत मेंटी था इसलिए मुझे तुम पर वरुसा है और मैं तुमें पैसे दे दे रहा हूँ लेकिन मेरे पैसे टाइम पर वापस कर देना चुडिया मेना अंटी से पैसे लेकर एक बहुत ही अच्छी चाय की दुकान खोलती है और उन्हें बहुत बहुत धन्यवाद देती है और वादा करती है कि मैं आपके पैसे समय पर लोटा दूंगी फिर चुडिया दिन भार अपनी दुकान चलाती और सब को गर्मा गर्म चाय पिलाती कोई भी जंगल का पच्छी उचके पास ही आकर चाय पिता था इस तरह चुडिया के पास धीरे धीरे पैसे एकट्टे हो जाते हैं और वो अपनी और अपने बेटी के रहने के लिए घर बना लेती है और वो दुनों बहुत खुश होते हैं और चुडिया दिन रात मेनत करके मैना अंटी के पैसे भी वापस कर देती हैं उदर कालू सेट अपनी पत्नी के लिए एक और नौकरानी लेकर आता है वो नौकरानी भहुत थी सीधी साधी थी कांगोरी उसको अपना काम समझा कर दोनों घर से बाहर गूमने चले जाते हैं चोटी चुडिया उस घर में अभी खाना बना ही रही होती है तबी गलती से उसके हाथ से चिंगारी छोटकर घर में आग लग जाती है और सब को जल के कतम हो जाता है तबी गोरी कभी और काले को आते हैं और अपना घर जला देखकर बहुत रोते हैं उन्होंने जीवन में कोई अच्छा काम नहीं किया था जिस्चे उन्हें कोई अपने घर में रहने दे इसलिए बच्चों कभी भी हमें किसी के साथ बुरा बेवार नहीं करना चाहिए